आज हम आपके ले घाए है विल्कुल रेस्ट्राइन स्टाइल रेसिपी और यह साथ रेस्टाइब केस ऩार फैस्टा इन सब्सक्राइब करें शक्राइब, कने में आज। ह zwischen शॉबिष रेस्ट्राइन स्टाइल रेसिपी . मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें साथी बेल आइकन को भी क्लिक करें तो चलिए फिर रेसिपी को शुरू करते हैं हेला अभीबन आप देख रहे हैं कुक्त चिंदी और मैं सभीता अपने इस चैनल पर आपका स्वागत करती हूं चलिए रेसिपी शुरू करते हैं पसंद आये तो लाइक शेयर जरू कीजिएगा तो सबसे पहले हम ने यह सॉस त्यार करेंगे इसके लिए मियो नीज तो टेपल स्पून मियो नीज लेंगे हम बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनती है यह सॉस तो अब हम इसमें डालेंगे बैक पेपर पाउडर हमने काली मिर्च को घर पर भी पीस कर ले लिया है तो पिंच याने की पीजा हर्प्स ली है यह भी टू किंच ही डालेंगे ज्यादा नहीं डालेंगे और इन दोनों चीजों को डाल करके हम इसे अच्छी सी मिक्स करेंगे एक पर आप चाहें तो इसमें सॉस भी डाल सकते हैं टमेटो सॉस इसका स्वाप और भी ज्यादा बढ़ जाए नि तुरी हैं झाल भी यह फट फटू से निकाल देए लेएं चीजे लेख से मैं ख़र करने में अब देखे मार्केट में कई तरीके क्या यह मिलते हैं पर हमें कौंसा लेना है फ्रेंश सवाय बनानिके लिए यह मैंने जयारता है तो हमन नहीं मालूम रहता है उस तरीके का आल multip razón के लिए उससे बहुती अच्छी बहुती यह की बनती हैं अब श्ताइब अघी है इन dad the तो आरा थी बनती है हमारी ख्रेंस्ष अब जब भी तैनल ₰हना रहा हैं तो पोशिश किज़े भाडि वही वाला आलो लें तो देखिए अब इसे हम कट कर ले थे हैं आलो को हमने अच्छी से वाश कर लिया है अब इसे हम कट करेंगे अब देखिए आप चाहें तो इन्हें हाफ कुक करके फ्रेजर में स्टोर करके भी रख सकते हैं तो कैसे करना है वो मैं आगे आपको वीडियो कर लेते हैं अब जो अलु निकलेका जो वेष्टेज निकले इसको ने वेटेनी ढाला तरीसी सब्डी को आप से और कीः इसी तो भी है बहुती इजिली कट हो जाती हैं ये अब देखे पटेटो हमारे सारे कट हो गए हैं ये हमारी फ्रेंच फ्राइज कट कर ली हैं हमने अब हम क्या करेंगे फटा फट से इन्हें पानी में डाल देते हैं आप चाहें तो इन्हें काटते जाएं और पानी में डालते जाएं तो आएसा भी आप कर सकते हैं पर मैंने इधर बार में पानी डाला है तो अब हम क्या करेंगे पटेटो को फटाफ़ बहुता ही जल्दी काला होने लग जाता है यह अब देख सकते हैं पानी कैसे जैसे आण्ठे का पानी जाता है न उस तरीके के पासी देखिए हो गया है इसका starch होता है वो निकल जाता है इसे घोश करने से काफी starch होता है आलू में तो अब हम इने वाइल करेंगे 2 मिनिट के लिए तो मैंने इदर गरम पानी रखा है इसमें आदा चोटे चमश मैंने नमक डाला है तो थोड़ा सा गरम पानी होगा न उसी टाइम पर हमें इसमें आलू को डालना है थंडे पानी में ना डाले आ तो थोड़ा गरम पानी हो तभी आप डालें अब मैं इसे दो मिनिट के लिए हाई फ्लिम पर कोख करूंगी इसी तरह से उबाला आने तक तो देगे काफी अच्छे से इसमें अबाला आ रहा है अभी तो अब इसे लगबख दो मेट हो गई है तो अब मैं गैस की फ्लेम को पंद कर देती हूं और नहीं हमने थंडे पानी में निकालना है एकदम थंडा पानी लेना हैं हमें थंड़े पानी में डालने से क्या होता है इनकी जो हीग है वो तुरंती रुप जाती है तो इसलिए हम इसे थंड़े पानी में निकाल रहे हैं अब थंड़े पानी में से निकाल करके मैं इने उसके बाद फ्रिज में रख दूँगी एक घंटे के लिए ताकि यह बहुत ही अच्छे से थंड़े हो जाएं उसके बाद हम इने एक कपड़े से पहुचेंगे तो देखिए एक घंटा हो गया है मैंने फ्रिज में से उन्हें निकाल लिया है तो अब मैं इस कपड़े पे इने फैला दूँए इस तरीके से और पंकी के नीचे भी आप सुखा सकते हैं थोड़ा या फिर किसी कपड़े से भी पोच सकते हैं फ्रिज में रखने से हमारी जो फ्रेंश प्राइब बहुत ही ज्यादा टेस्टी प्रिस्पी बनती हैं तो आप ज़रूद से उन्हें फ्रिज में रखने हैं या फिर थंडा पूरी तरीके से आपने ठंडा कर लें बालने के बार अब हम क्या करेंगे इन्हें एक पाओल मे दालना है इसमें और इसे अच्छे तरीके से हम कोट कर देंगे कॉन फ्लार से इस तरीके से आप टॉस करते हुए इसे कोट कर सकते हैं तो अच्छे तरीके से हमने इसे कोट कर देना है एक एक फ्रेंच फ्राइज को यह देखिए मैंने कर दिया है तो चली फ्राइज करते हैं करने के लिए मैंने इदर रिफाइन लोई लिया है और तेल हमारा अच्छा गरम होना चाहिए करने के ताइम पर थोड़ा-थोड़ा करके इसमें हम डाल देते हैं पटेजो को इस तरीके से हमने एक-एक अलग-अलग डालने हैं ताकि यह चिपके ना वैसे तो नहीं चिपके कि खरेंगी को कि हमने इसमें द्रू साथ टोर दाला है आइस सफ्राइय करने लो-टू मीड्यव फ्लेम पर है ऴंए से फ्राइ करना है as कर देच तर पंदर मैं के लिए दो बार ऌना होता है तो एक थार्द पर ऌतरने के बाद आब इन्हें स्टोर करके रख क्षान damages a जब स्टोर कर सकते हैं तो देखिए फ्राई हो गए हैं अब एक बर हमने इने फ्राई कर लिया है तो दूसरी बार हम इने फ्राई करेंगे तो इने एक तम थंडा करके उसके बाद ही इने फ्राई करेंगे आप चाहें तो फ्रिज में भी रख सकते हैं थंडा होने के लिए तो तर एक से देएड़ घंटे पहले आप इनने फ्रीज सê निकाल के रखते हैं तो देगे यह भी फ्राइ ऑगए है अभी निकाल लेटे हैं हम कि अविने में ठंडा होने के लिए रखते थी नीए तिके हम अब इन्हें रखना कि अब तक हम की लिए। अब यह थंडि हो घले हुँंगी जो मैंने पहले रख्ऑना होने के लिए उनको फ्राइ करोंगे। तो यह देखी अच्छी से ठंडी हो गई हैं इनको मैंने पहले फ्राई किया था मैंने फ्रेज में रख दिया था इनको अब इन्हें हम फ्राई कर रहे हैं दोबारा से तो दोबारा से हम इन्हें पांच मेट के लिए फ्राई करेंगे इससे बहुती क्रिस्प बन जाएंगी यहां निदर से सॉफ्ट रहेंगी बाहर से बहुती क्रिस्प बन जाएंगी तो इस तरीके से हमारी फ्रेंट स्वाइज बनके त्यार हो जाती हैं बहुती ज्यादा टेश्टी लगती है यह ये से टीशू के पारें यहां से इस तरीके से त्थेसर्ट इस पहले रहें से और हमें क्या करें हैं यह पिर करनाूंगे लिए भाऔर यह रहां चरंदें अब हम क्या करेंगे कड़ाई में लेंगे बटर तुम्हें यह शॉल्ट इड़ी ले रही हैं अगर अगर अप शॉब्टेट बटर ले रहे हैं थोड़ा असा बंटिन्च सॉल्ट डाल सकते हैं तो टीसपून इसे हमें काला नहीं करना है तो अच्छे से इसमें खुश्बू आने लगी है अभी तो अब यह डाल देते हैं इसमें फ्रेंग स्पाइस को हमें श्राइ करके रखा है इससे बहुत ही अच्छा स्वार बढ़ जाता है इसका तो ज़रू से आप त्राइ कीजिएगा एक बार बहुत पसंद आए यह तो अब हम इसमें डालेंगे पीजा हफ्स डाल रहे हैं हम इदर वन फोर टीश्पूर मैं इसमें पीजा हब्स का यूज़ किया है आप चाहें तो रैट चिली पावडर भी डाल सकते हैं चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं इसके जगा अब थोड़ी स आपको हमारी रेचिपी पसंद आ रहे है तो प्लीज लाइक शेर जुरू कीजिएगा और साथी हमारे चैनल को जुरू से सब्सक्राइब कीजिएगा तो यह लीजिए हमारी रेस्टरून स्टाइल फैंस फ्राइस हो गए हैं त्यार तेट बर जुरू से ट्राइब तक के लिए बाबाई थैंक्स फोर वाचिंग